Hello friends, welcome to my channel. My name is Sonali Shah, artist हूँ और इस वीडियो में हम वाटर कलर का एक छोटा सा डेमो देखेंगे और उसके साथ साथ मैं भारतीय चित्रकार Raja Ravi Varma के बारे में आपको जानकारी दूंगी। मेरे पिछले वीडियो में मैंने स्पेनिश Artist पैब्लो पिकासो के बारे में आपको जानकारी दी थी, वो आप फिर से सुनना चाहते हो तो आप मेरी जो वीडियो की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया है, वो आप देख सकते हैं और सुन सकते हैं। ओके, अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। Raja Ravi Varma के बारे में हम जानकारी लेते हैं। Raja Ravi Varma भारत के विख्यात चित्रकार थे। उनका जन्म 29 अप्रैल 1848 में केरल के एक छोटे से गांव किमानूर में हुआ। उनके पिता बहुत ही विद्वान थे, माता कवि और लेखिका थी। Raja Ravi Varma को बचपन से ही चित्रकला में रुचि थी। छोटी से आयु में उन्होंने घर की दीवारों को भी चित्रित करना चालू किया था। उनके काका ने पहचाना कि इसको कला की कला में रुचि है, तो वो, वो जो रवि वर्मा है उनको लेके वो तिरुअनंतपुरम ले गए। वहाँ पे उनकी शिक्षा चालू हो गई। तब उनकी आयु थी चौदह वर्ष। एक बार उनके मामा जो थे, राज वर्मा उनका नाम है, वो विष्णु जी का चित्र बना रहे थे और उसमें रंग भर रहे थे। बीच में उठकर वो कुछ किस मतलब कुछ काम करने के लिए बाहर गए होंगे, तो Raja Ravi Varma ने वो जो आधा चित्र था वो पूरा किया और वो इतना खूबसूरत बनाया कि मामा जब लौट के आए, उन्होंने देखा तो वो बहुत ही प्रसन्न हुए। इसका मतलब ये है कि उनको बचपन से उसमें बहुत ही रुचि थी और उसमें वो बहुत ही मतलब कुशल थे। बचपन से उनका रामायण, महाभारत, कालिदास ग्रंथों का अध्ययन उनको कराया गया था, परंतु संस्कृत भाषा ही उनको समझ न आती थी। उनकी रुचि केवल मतलब सिर्फ चित्रकला में ही उनकी रुचि थी। रवि वर्मा के जो पहले गुरु थे वो रामास्वामी नायडू उनका नाम है। इनको आलमगीर नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने वाटर कलर में शिक्षा दी रवि वर्मा को। और जो दूसरे गुरु थे डच चित्रकार थियोडोर जॉनसन, इन्होंने ऑयल जो कलर्स थे उन ऑयल painting का प्रशिक्षण दिया और साथ ही साथ पोर्ट्रेट की जो कला थी वो कला भी Raja Ravi Varma को सिखाई। उनके जो दूसरे गुरु थे थियोडोर जॉनसन, ये डच चित्रकार थे, ये भी उनके गुरु थे। इन्होंने Raja Ravi Varma को ऑयल painting सिखाया। तभी से Raja Ravi Varma oil media में काम करने लगे और उनका नाम तभी से चर्चा में आने लगा। ये ऐसे पहले चित्रकार थे जिन्होंने देवी देवताओं को आम इंसान जैसा दिखाया और उनके चित्र घर घर में दिखाई देने लगे।
इनके जो इंसान और भगवान के चित्र इतने मतलब सजीव दिखने थे, दिखते थे। लोग वो इतने प्रसन्न मतलब वो लोग उनको इतने पसंद करते थे कि उनकी जो मांग थी वो मांग भी Raja Ravi Varma पूरी नहीं कर सकते थे। वो Raja Ravi Varma अपने चित्रों के जो चित्रों में जो पात्र थे उनके ड्रेपरी और ज्वेलरी में इतना विशेष ध्यान दे के वो करते थे, वो मतलब पेंट करते थे कि लोगों के वो लोगों को वो बहुत ही पसंद आता था। वो मतलब बहुत ही रियलिस्टिक हो जाता था और उनकी सफलता का श्रेय उनकी सुव्यवस्थित शिक्षा को जाता है। उन्होंने पारंपरिक कला में महारत हासिल की और फिर यूरोपियन कला का भी अध्ययन किया। देखिए दोस्तों, मैं इस वीडियो में एक छोटा सा मतलब ऑयल painting का डेमो भी दे रही हूँ, आप वो स्क्रीन पे देखते ही होंगे। और उसके साथ साथ मैं Raja Ravi Varma भारतीय विख्यात चित्रकार उनके बारे में जानकारी भी दे रही हूँ। आप दोनों चीज़ें एक साथ आनंद ले सकते हैं। जो उनके जो चित्रकला का जो आधार था वो पौराणिक कथा कथा था और उनके पात्र थे। उन्होंने अपनी चित्रकला में नए नए प्रयोग करना कभी नहीं छोड़ा, हमें हमेशा कुछ नया करने का वो प्रयास करते थे। रवि वर्मा का रवि वर्मा को चित्रकारों का राजकुमार कहा जाता था। भारत में ऑयल कलर सबसे पहले उन्होंने ही इस्तेमाल किए। देखिए दोस्तों, आज हम जो ऑयल कलर्स यूज़ करते हैं वो ऑयल कलर्स सबसे पहले Raja Ravi Varma ने यूज़ किए थे। मतलब ये जान के हमें आश्चर्य होगा कि आज जो हम ऑयल कलर यूज़ करते हैं उस वो, उस ऑयल कलर को सबसे पहले भारत में Raja Ravi Varma ने लाया और उसको इस्तेमाल किया। विदेशों में ऑयल पेंट्स लोग करते थे, लेकिन भारत इस तकनीक से पूरी तरह अनजान था। इस शैली को यूरोपियन चित्रकारों से उन्होंने अपनाया और भारत में मशहूर कराया। इनके जैसा ऑयल पेंट करने वाला दूसरा चित्रकार इस देश में आज तक नहीं हुआ। उन्होंने मतलब देखिए दोस्तों, हम अपना सब्जेक्ट हमारे हिसाब से हम चॉइस करते हैं, हमारी जितनी समझ है उस हिसाब से, या हमें जो पसंद आता है उस हिसाब से हम हमारा जो सब्जेक्ट है painting का वो हम चॉइस करते हैं। लेकिन जो Raja Ravi Varma थे उन मतलब उन, उन्होंने धार्मिक ग्रंथ और काव्य में भारत की आत्मा बसी थी ये जान लिया और उनके जो पात्र थे वो पात्रों का painting में उन्होंने इस्तेमाल किया।
राजा रा, उस टाइम के जो राज परिवार थे वो वो बहुत से राजाओं ने उन उनके पास से खुद के पोर्ट्रेट, खुद के परिवार के जो सदस्य थे उनके पोर्ट्रेट Raja Ravi Varma के पास से बनाए। और Raja Ravi Varma के चित्रों को बहुत सी मांग थी। जो महारा महाराणा प्रताप जो थे उनका जो बनाया हुआ पोर्ट्रेट था उन वो Raja Ravi Varma के हुनर का बेमिसाल नमूना माना जाता है। इसके साथ साथ ही बहुत से उनके paintings जैसे कि दुष्यंत और शकुंतला, श्री कृष्ण और बलराम, रावण और जटायु, वामन अवतार, दूत के रूप में कृष्ण, द्रौपदी, सरस्वती, इस तरह के अनेक चित्र इसमें शामिल है। तैल चित्रों की या जो ऑयल कलर्स है उनकी मांग इतनी बड़ी हुई बढ़ी गई बढ़ गई थी कि वो मांग वो पूरी नहीं कर स, कर सके। इसलिए उन्होंने उनके जो चित्र थे ओरिजिनल चित्र उनकी प्रिंट्स निकालना चालू किया। उनके उन्होंने प्रिंटिंग प्रेस खुद की मुंबई के उपनगर घाटकोपर में खुद की प्रेस चालू की। वहाँ पे उनकी पहचान दादा साहेब फाल्के इनसे हुई। आप सभी जानते ही होंगे दादा साहेब फाल्के इन्होंने पहली हिंदी फिल्म निकाली थी। ये जो थे फाल्के जी थे वो रवि वर्मा के मतलब रवि वर्मा उनके गुरु थे। उनके प्रेस में वो काम करने आए थे, वहाँ पे उनका परिचय हुआ। सन सन नाइनटीन ज़ीरो फोर में उन्नीस सौ चार में ब्रिटिश सरकार ने उन्होंने केसरे हिंद मेडल से उनका सम्मान किया और तभी से लोग उनको राजा कह के बुल बुका मतलब बुलाने लगे। उनका मृत्यु उन्नीस सौ छः में हुआ और उनके चले जाने के सात साल बाद दादा साहेब फाल्के जी ने भारत में पहली हिंदी फिल्म निकाली। उस फिल्म का नाम था हरिश्चंद्र, राजा हरिश्चंद्र। इस फिल्म इसी तरह भारतीय फिल्म उद्योग की शुरुआत हुई। सन 2014 में जो हिंदी फिल्म निर्देशक केतन मेहता जी है उन्होंने Raja Ravi Varma के जीवन पर एक फिल्म बनाई। उस फिल्म का नाम है रंग रसिया। देखिए दोस्तों, मैंने ये Raja Ravi Varma के बारे में आपको कुछ जानकारी दी। ये उनको उनके जीवन काल में, उनका जीवन काल मतलब उनकी जो मृत्यु के समय उनकी एज थी वो थी 56। सिर्फ 56 एज में उन्होंने इतनी प्रसिद्धि और उन्होंने इतना मतलब नाम कमाया, लेकिन उसके साथ साथ उनको कुछ मतलब कुछ प्रॉब्लम्स भी फेस करने पड़े।
जैसे कि एम एफ हुसैन साहब को जैसे जैसे जिस प्रकार से प्रॉब्लम्स फेस करने पड़े, उसी तरह उनको भी मतलब उन पे भी केस रचाया गया था। उन्होंने जो देवी देवता थे उनके अर्धनग्न पोर्ट्रेट निकले और कुछ लोगों को वो पसंद नहीं आए, तो कुछ लोगों ने उनकी जो प्रिंटिंग प्रेस थी वो भी जला दी थी। इस तरह से बहुत से प्रॉब्लम्स उनको भी फेस करने पड़े। और जो 56 एज में उनकी मृत्यु हुई, जो उन साल था 1906, वो केरल के उन्हीं के गांव में केरल में ही उनका मृत्यु हुआ। इनके बहुत से चित्र जो थे उनकी मांगे भी बहुत थी और वो उससे तगड़ी फीस भी उन राजाओं से वसूल करते थे। और जब उनके ऊपर केस था तब उनका आर्थिक नुकसान भी बहुत हुआ था। उनको लोगों ने ना नाम भी बहुत मतलब वह उनका नाम भी बहुत ख़राब हुआ था। और इसी इस तरह से इनकी ये जो जीवन जीवनी है, मैंने आपको शॉर्ट में आपको इनके बारे में मैंने आपको जानकारी दी। इनके बहुत से painting के फ़ोटोज़ भी मैंने इस वीडियो में आपको दिखाए, स्क्रीन स्क्रीन पे आप वो देख सकते हैं। इसके साथ साथ मैं Acrylic और ऑयल कलर भी क, मतलब काम करती हूँ और water colour में भी काम करती हूँ। तो आप मेरे जो paintings है वो फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम के पेज पे देख सकते हैं। उनकी लिंक मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको लिंक दिया है, वो आप देख सकते हैं। इसके साथ साथ आपको कुछ मतलब और कुछ जानकारी चाहिए हो, किसी Artist के बारे में आपको जानना हो तो आप मुझे बता सकते हैं। मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाने का ज़रूर ट्राई करूँगी और नए नए वीडियोस इसी तरह के और भी बनाऊँगी। आपके कुछ सुझाव हो तो मुझे कमेंट्स करें। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर ज़रूर लाइक करें। आपके जो Artist फ्रेंड है उनके साथ मेरा ये वीडियो आप शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करना मेरा चैनल। और इस वीडियो को आपने देखा, सराहा, इसके लिए मैं मन से आपको धन्यवाद देती हूँ। Thank you very much. इसके साथ साथ मेरा जो डेमो है वो भी पूरा हुआ है। Water colour में जो मैंने एक जो मेन डोर है वो मेन डोर का छोटा सा painting आपको दिखाया। Thank you very much.